नमस्कार आप देख रहे हैं जम्रत की पुगार भाज़का नेता सुरेंद्रा मट्याला की हप्याकान वागने में पुलस ने शूटर योगेश समित 6 लोगों को गिरफ्तार किया पुलस का उमिद है कि इन लोगों के पकड़े जाने की बाद हथ्याकान की गुथी सुलजाना आसान होगा पुलस ने जिन 6 लोगों को पकड़ा है उसमें शूटर योगेश के साथ ही दो नाबालिक भी शामिल हैं तीस वर्ष ये शूटर योगेश हर्याना के जजजर का रहन वाला है सुरेंद्रा मट्याला दिल्ली बीजेपी के किसान मोर्चा के नेता थे सुरेंद्रा के इस महिने की चाधा तारिक को उनके बिंदापुर सित ऑफिस में गोली मार कर हत्या कर दे गई थी डीसीपी द्वार का हर्ष वर्धन ने कहा कि शूटर योगेश का संबंध भगोडी गैंक्स्टर कपिल सांगवान से है बता दे के साथ वर्ष्रिय सुरेंद्रा मट्याला को शम करिबांट बजे उस समय गोली मारी गई थी जब वह बिंदापुर में अपने कार्याले में बैठे थे अब इसमें इसमें एक इंड्रस्टिएशन बाकी है और जो लोग और अरेश्ट होने है उससे इसके मोटिव के बावे में फर्दर के अरुए है जो अभी तक हमें पता है वो यह है कि जो विसीज़ है उनको कभी भी इसी तरह कर एक्स्टॉर्शन का पॉल नहीं आया उनके कि परिवारवारों ने भी यही कहा है कि कभी भी भूष को विसीष्ट को किसी क्रिमिनल गैंग के तरफ से एक्स्टॉशन का कौर या हमकी नहीं मिलाता तो इसका जो एक्जाक्ट मोटिफ है वो अभी हम स्पेपिलेट ही कर सकते हैं जो मेंन कौंस्पेरटर्स हैं जो इसको कराने वाले जो नहीं जिसे एक छादा गाउ का रुष है जो इसमें मेंन कौंस्पेरटर जाएंगे तो हम इसका एक्जाक्ट मोटिफ के बारे में और आपको फर्दल लाईगी है अब ही जो हमने इंको पकड़ा है उनको तो इसके बारे में पहुचा दा आएडिया नहीं की वाई इस इंसिदेंट वस प्लाइड है हम दाभी नहीं करता है के पपल संगवान गाएंट से जुड़े हो नहीं है और वही इस इंसिदेंट को प्लाइन किया हुए और इंसिदेंट मोटिफ से दिया होगा वो में अधाभी में पकोड़ने को प्लाइच में अधा की वाईनल के वह अगुचा देने के बाता है यह उस तरह के पासननित भी नहीं के आपकड़ने के निए इस इस इंसाज़ प्रयों डिता हुच्ग तो कि इस बिस्नेस में है यह परपर्टी के जुड़े हुए थे कुछी प्रॉपर्टी का मुद्धा या प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट सामदे नहीं आ रहा है जो कि इस मट्रे रखा दिश्टॉ जो एक पाइक यूज़ गाता इस पर्टिक्लर इंसिडेंट में, जो की सेक्टर साथ दौरका से, थाना दौरका साउथ रहता है, वहां से इंसिडेंट के दिन ही सुगा में चोरी कियाएगा, उस चोरी में वो शामिक थे, और वो जो मेन पास्पिरेटर है, इसमें उचाना ग जो नहीं उन्हें को एक इसमें उन्हें के इसम घंगा सभाएगा तो इसमें गाता गाता हुआ है यह उसली गैंक से असोसीटिटेट है और जो चौदा एप्रिली को बिंदापूर थाने के अरिया में एक मडर रिकोर्ट वा था जिसमें एक सुरेंदर सुलंकी नाम के वेक्ति को उन्टा ओफिस में उसकर दो लोगों ने गोली मारा इसकर उनका डेथ हो गया तो उस केस में विंदापूर थामिने इंबर्डर का केस रिष्टर करके इस इंसलेंट में हमारे द्वार्का डिस्टिक के आपरेशन के टीम को उसमें काम कर रही थी और इसमें हमने अभी कुछ अरेस्ट किये है जो दो शूटर को ओफिस में आय थे उनमें से एक शूटर को क्रिप्ता किया गया है और इसका नाम योगेश है और वो जजजब डिस्टिक का छादागाओं का निवासी है थर्टी एस उसके पास से एक रुपन परिफोर किया गया है और पांच लाइफ काट्रिज में इसके अलावा हमने पांच और लोगों पकड़ाएं इसमें से दो जो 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 गनाई लाएं और तीन अडल्ड है उनको आने स्कृम्डवे कांच परिफोर के शामिल रहकर इस मड़ग में जो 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 फिरतार किया है उसमें एक है सोविच जो जो पिछारागाओं का है और जो बाटी लड़के है अरुन आवद इपक इन ल के अरुके है उसके बारे में इनको कोवाईड किया था और प्लस जो पुछ पैनेशन करणेक्शन हुए है वो भी इन लोगें लिख हो जो जो इंसिडेंट करने के लिए जो उनको कुछ पंडिंग की जवरत दिया उस तरह के लिच थे उसके ले इन को पकड़ा गया है अब जो बाकी जो एक और शुकर था प्लस जो कॉंस्पिरसी में और जो मेन लोग शामिन थे वो अवे पकड़ने बाकी हैं बद सारे आइडेनफाई कर लिए गए हैं और उन पर हमारा इंट्रीवर्स रेड और काम चल रहा है जो गरिफतार किती है इनका संबंद जो एक एक अप्सकांडिक क्रिमिनल है कपिल संग्वान उससे इनके संबंद पाए गए हैं जैसे कि आप लोग पता है कपिल संग्वान के मोश्बी जो असोशेट हैं इंक्लिडिंग उसके भाई और पाकी असोशेट सब यहां जेल में ब कपिल संग्वान जो है भगोडा कोशेट कर दिया गया है और वो अभी देश से बाहर पहीं अप्सकांड कर रहा है तो जो यह लड़के हैं उसका संबंद या इन यह जो कुछ इंद्रिक्टेद अप्सोंगरा यूस करके आपस में कम्यूनिकेशन करते हैं हमने इक माई यह जाला है जो एक कुछ इपरमीशन है और उसके काम चल गाहि है इस केस में काफी जादा टेकनीकल अनललासिस और अर ईपरैंशन केशन पर इसब कद यह तक हमारे पूल आपरेशन से के टीम में इसका बज़ जाल अपरेशन से किम कुछा को फूरेशन के इसके अन पिर श तो एक स्क्रीन शॉर्ट सब्लेट हुआ था, वो एक इंस्टाग्राम इडी था, बट वो अनकन्फर्म्ट है, तिल्कि वो अकाउंट उसी दिन क्रिएट किया था, और प्राइकरिकिल देर बाद अकाउंट करन भी हो गया, उसके कोई ऐसे सब्स्टेंशियर फॉलोवर्स या कुछ नहीं थे, उसका हमने टेखनिकल इन्वेस्टिकेशन किया है, क्यों अकाउंट था जाता है तो उसके आमाले काम चल रहा है, बट वो कोई सब्स्टेंशियर नहीं हो पाया है, क्यों जनुर्ट भी उसकाउंट को वही उप्रेट कर रहा था, या उसमें उसमेसेज को कि यह कोई एक्स्टॉर्शन का बात नहीं रिखा हुआ था, इसमेसेज में कुछ इस तर अगर बाते लिखिया है, कि इनका कोई सोशल टाइज या रिख्शन थे किसी और ग्रूप के साथ, कि इस करण से ऐसा हो उसमें रिखा हुआ था, पकि यह भी कोई कंफॉर्ण बात अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कि रिखा चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें, तो मिलते हैं फिर किसी और ख़बरों के साथ, नमस्कार